हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BREAKOUT STOCKS FOR TOMORROW और साथ के साथ MARKET ANALYSIS भी कर लेते हैं, जिसमें निफ्टी, बैंक निफ्टी और finnifty का एनालिसिस कर लेते हैं। और एक बात अगर आप नोट करोगे तो आप देखोगे कि अभी जितना एफ आई सेल कर रहे हैं उतना ही ऑलमोस्ट डी आई बाई करते जा रहे हैं। डेली हमें यही देखने को मिल रहा है। तो ऐसा है कि अगर एफ आई सेल कर रहे हैं तो हमें स्ट्रेंथ डी आई की तरफ से देखने को मिल रही है, इसी वजह से मार्केट में ज्यादा गिरावट नहीं देखने को मिल रही। तो अगर बात करें हम पहले निफ्टी की, निफ्टी का एनालिसिस करते हैं तो निफ्टी का चार्ट पे आप देखने को मिल रहा है, अभी ऐसा लग रहा है कि निफ्टी अभी 20,000 और 20,500 इस रेंज में रह सकता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। अगर ये यहाँ पे मान लीजिए टाइम स्पेंड करता है, दो तरीके हो सकते हैं। एक तो यहाँ से ये ऐसे टाइम स्पेंड करके डबल बॉटम बनाकर फिर वापस ऊपर जाएगा, या फिर अगर यहाँ से इसको ऊपर कंटिन्यू वन साइडेड जाना है तो यहाँ से इसको 24,500 के ऊपर क्लोजिंग चाहिए, एक अच्छी कैंडल चाहिए, फिर ये ऊपर जा सकता है। तो अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर ये दोबारा धीरे धीरे स्लो स्लो नीचे आएगा, थोड़ा सा market up down up down ऐसे रह सकता है। ऐसे हमने कई बार पहले भी देखा है, जब कई बार ग्लोबल न्यूज वगैरह चल रही होती है तब फिर मार्केट में ऐसे हमें अप डाउन देखने को मिलते हैं। तो वो बेटर रहता है कि अगर ये डबल बॉटम बनाकर प्राइस चलता है, जैसे आप पहले भी कई बार चार्ट में देखोगे, यहाँ पर देखिए ये कंसोलिडेट हुआ, ये देखिए यहाँ पर डबल टॉप ट्रिपल बॉटम बनाकर प्राइस गया। अगर ऐसा होता है तो डेफिनेटली वो फिर न्यू हाई बनाने के लिए बेटर रहता है। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट की, तो बैंक निफ्टी का चार्ट भी कुछ लगभग वैसा ही है। ये यहाँ पर इसमें अभी है, अगर इसमें ब्रेकआउट आता है तो ब्रेकआउट आएगा 5800 के ऊपर। अगर ये सस्टेन रहता है, क्लोजिंग देता है, तो देन दोबारा फिर, फिर ये हमें टारगेट दिखा सकता है यहाँ पर 51,800 900 तक। तो ये लेवल अभी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है इस वीक में या फिर आने वाले एक दो दिन में, तो इसको फोकस करके रखें। नीचे इसका सपोर्ट लेवल रहेगा 49,700। तो इसमें भी अभी हम देख रहे हैं तो ऑलमोस्ट 1000 की रेंज बना के चला हुआ है। तो अगर ब्रेकआउट आता है तो आप इसको ब्रेकआउट के लेवल पर, ये जैसे यहाँ पे आप देखिए नीचे, ये आज नीचे से इसमें ट्रेंड रिवर्सल आ गया था फास्ट मोमेंटम, उसके बाद फिर यहीं पे ये कंसोलिडेट करता रहा। तो अगर 5800 के ऊपर ब्रेकआउट आता है तो देन इसको आप बाय करके चलिए, स्मॉल एसएल रखिए, इसमें बिल्कुल स्मॉल टाइट स्टॉप लॉस रख के चलिए। अगर बात करें finnifty का भी चार्ट, कल finnifty की वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी रहेगी, तो finnifty का चार्ट भी ऑलमोस्ट सेम है, आपको देखने को मिल रहा है। अगर इसमें 23,100 के ऊपर ये सस्टेन रहता है तो डेफिनेटली बाई कीजिए, या फिर अगर नीचे मिल जाता है 22,600 के पास तो वहां पे बाई कीजिए। सेल भी कर सकते हो, सेल कहाँ कीजिए, अगर ये twenty one five hundred, uh, sorry, twenty three one hundred के ऊपर वापस जाकर वापस नीचे आ जाता है तो आप इसको सेल कर सकते हो, या फिर सिंपल सा ये है इसको आप 23 के लेवल के नीचे सेल करके चलिए, तो फिर टारगेट अपना रखिए twenty three, twenty two eight hundred और ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड तक के। तो इसमें दोनों तरह से आपको चांस मिल सकते हैं, सेल राइज करने का भी और डिप से बाई करने का या फिर ब्रेकआउट का। तो सारे ही ऑप्शन मिल सकते हैं, डिपेंड करता है कि लाइव MARKET में कैसा चार्ट फॉर्म बन रहा है। जैसे आज मिड सीपी निफ्टी का, इसका थोड़ा सा आपको लर्निंग ऐड कर देता हूँ कि मिड सीपी निफ्टी का हम देखते हैं अगर, तो कैसे ट्रेंड रिवर्सल आइडेंटिफाई करना होता है। देखिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर ये आज का इसमें ओपन हुआ था, उसके बाद धीरे धीरे नीचे गया, यहाँ पर ये कंसोलिडेट होता गया, काफी टाइम इसने कंसोलिडेट के लिए लगाया। उसके बाद ये 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर देखिए काफी टाइम, और उसके बाद जैसे ही ये कैंडल बनी तब वहां पे शॉर्ट की कि यस ये अभी मोमेंटम दे सकता है। उसके बाद धीरे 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 स्लो स्लो नीचे आया, फिर वापस से ये मोमेंटम पकड़ता गया। तो इस तरह से अगर कुछ फॉर्म आपको दिखाई देता है बैंक निफ्टी finnifty में, तो वहां पे एक ट्रेड, ट्रेड प्लान जरूर कीजिए, बट स्टॉप लॉस जरूर रखिए, अपना स्टॉप लॉस स्मॉल जरूर रखिए। ऐसा जरूरी होता है कि हर बार सेम ही आपको पैटर्न या सेम ही मोमेंटम दिखाई दे। तो अब बात करते हैं BREAKOUT STOCKS की। देखिए BREAKOUT STOCKS में एक फर्स्ट है जुबिलेंट फूड। अगर आप याद होगा तो आप अगर कंटिन्यू मेरी वीडियो देख रहे हो तो आपने यहाँ देखा कि मैंने आपको ये 460 और ये 480 500 के लेवल पर ये स्टॉक आपको रिकमेंड किया था। वीडियो में बार बार बोला था कि ये काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पे मिल रहा है, काफ़ी बड़ी करेक्शन के बाद इसमें ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो आप ये देख लीजिए 460 वाला 650 तक ऑलमोस्ट 200 पॉइंट इसमें आ चुके हैं। और जब से इसमें देखिए वीडियो बनाया था, थोड़ा सा ये एक साइड वेज रहा था और उसके बाद कंटिन्यू वन साइडेड चलता गया। तो वहां पे देखिए कि एक दो कमेंट भी देखने को मिल रहे थे कि ये सर कैसा स्टॉक दे रहे हो, ये नहीं चलेगा, ये बिल्कुल एक ये कंटिन्यू डाउन मूव में जा रहा है। बट अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि ये ट्रेंड रिवर्सल का साइन था, तो मैंने आपको एक्सप्लेन ऑलरेडी किया था। अभी इसमें बात करें फ्रेश ब्रेकआउट, तो ये 22 का लेवल है। अगर ये आज के हाई के ऊपर निकलता है 656 तो इसमें फिर से एक फ्रेश ब्रेकआउट आ गया। या फिर अगर हम बात करें इसमें डेली की कैंडल, तो इसमें काफी अच्छी कैंडल रिजल्ट के बाद देखने को मिली है। तो इसमें दो तरीके से हो सकता है कि एक बड़ी कैंडल बनने के बाद ये थोड़ा सा स्टॉक क्या करता है, एक दो या one two days three days side way रहता है। तो इसमें जैसे ही साइड वेज आता है, थोड़ा डिप मिलता है, तो वहां पे आप इसको एंट्री प्लान कर सकते हो सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के पास। फिर आपका रिस्क रिवॉर्ड बेटर रहेगा और इसमें नेक्स्ट टारगेट के लिए आपका रहना चाहिए। इसमें नेक्स्ट टारगेट बिल्कुल रिसेंटली टारगेट 700 प्लस के।
और देखिए अगर मैं ट्रेंड रिवर्सल की बात करूं तो एक मैंने आपको स्टॉक और रिकमेंड किया था ग्रेनुल्स इंडिया। ये देखिए ये वीकली चार्ट पे आपको एक्सप्लेन किया था, जब यहाँ पर ये ट्रेंड रिवर्सल आ गया था 350 के पास, 380 के पास, और ये फिर दोबारा हमने यहाँ पर रिसेंटली भी वीडियो बनाया था 480 के पास, और ये देखिए 480 से भी कैसे ये 700 हो चुका है। तो अगर आप कोई ट्रेंड रिवर्सल स्टॉक पकड़ते हैं, मेरा कहने का सिर्फ यही है कि अगर आप उसको पकड़ते हैं, थोड़ा सा कई बार स्टॉक टाइम लेता है, लेकिन वहां पे आपको रिटर्न प्रॉफिट काफी बड़ा मिलता है और वहां पे आपका स्टॉप लॉस भी बड़ा रह, स्टॉप लॉस आपका स्मॉल रहता है। तो ऐसे स्टॉक्स को आज की डेट में मार्केट अगर मान लीजिए साइड में रहता है, कंसोलिडेट करता है, तो ऐसे स्टॉक्स को और आप अपनी तरफ से आइडेंटिफाई कीजिए जहां पे ट्रेंड रिवर्सल ब्रेकआउट है, फंडामेंटल बेटर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक की। तो आज मैं आपको और स्टॉक बता रहा हूँ। स्टॉक देखिए वही निकल कर आ रहे हैं, जैसे वोल्टस है, ये स्टॉक भी मैंने आपको कभी रिकमेंड किया था 930 के ब्रेकआउट पे जब ये आया था, इसमें भी ऐसे ये थ्री राउंडिंग बॉटम बना था और उसके बाद से ये 900 वाला स्टॉक देख लीजिए 1600 तक पहुंच गया। अब इसमें फ्रेश ब्रेकआउट है, डेली की कैंडल पे जाते हैं तो इसमें देखिए आज भी इसमें काफी अच्छे वॉल्यूम बने हैं, कैंडल है। तो अगर ये वन फाइव मिल जाता है, in case one five double zero के पास में मिल जाता है तो वहां पे आप एंट्री प्लान कर सकते हैं। इसका रेजिस्टेंस था 1560, ये इसका रेजिस्टेंस था और नेक्स्ट टारगेट रहना चाहिए 1650 और 1800, ये फिबोनाची लेवल है। अगर मैं बात करूं swing trading के लिए, पोजीशन के लिए, तो ये स्टॉप लॉस रहना चाहिए 1400 का, क्योंकि अभी इसने फिर से आप देखोगे तो अभी इसने फिर से कुछ ऐसा ही पैटर्न ये देखिए बनाया है, राउंडिंग सा पैटर्न बना दिया है, तो ये स्टॉप लॉस रहना चाहिए। बट अभी ये लाइफ टाइम हाई पे ब्रेकआउट है तो इसलिए स्टॉप लॉस बिल्कुल टाइट रहना चाहिए आपका। तो आज मोमेंटम इसमें बना है, हो सकता है कि इसमें आगे भी मोमेंटम देखने को मिले। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो Jindal steel and power limited, इस स्टॉक को देखिए आपको ये ब्रेकडाउन भी दे सकता है, ब्रेकआउट भी दे सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसका जो सपोर्ट लेवल है वो है 900 का। तो अगर ये 8900 के नीचे जाए तो आप इसको सेलोराइज कीजिए स्मॉल साइज से लेकर। अगर यहाँ से ये, क्योंकि आज हैमर कैंडल बना है, तो यहाँ से अगर कंटिन्यू जाता है तो ये एक बार 940 950 तक जा सकता है। तो इस स्टॉक को अपने वॉच लिस्ट में रखो कि जैसे इसमें अगर ब्रेकडाउन मिले तो एंट्री प्लान कीजिए 870 850 तक, और अगर ये आज के हाई के ऊपर सस्टेन रहता है तो इसमें ये टारगेट आपके साथ मैंने बता दिए। एक और ऐसे ही ब्रेकडाउन वाला स्टॉक है एस्ट्रल लिमिटेड, इस स्टॉक में देखिए कि अगर इसमें कैसे सेल करना है, सेल करना है अगर ये 1920 के नीचे आता है तो इसको प्लान कीजिए 1880 के लिए और 1770 के लिए। बट अगर ये लेवल ब्रेक नहीं करते इसके नीचे, इन केस ये कल को अगर गैप अप ओपन हो जाता है और ऐसी कैंडल बना देता है, जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पर भी ये पहले ब्रेकडाउन हो गया था, ये पैटर्न बन गया था हेड एंड शोल्डर, उसका ब्रेकडाउन हुआ था, वहाँ से 100 पॉइंट नीचे गया था। बट नेक्स्ट डे क्या हुआ, एक अच्छी गैप अप के बाद एक अच्छी कैंडल बन गई और जैसे इस कैंडल के ऊपर ये निकल गया तब इसमें काफी अच्छा अपसाइड भी मोमेंटम आ गया था। तो इस स्टॉक को भी अपने रडार में रखें कि कल कैसी इसमें ओपनिंग होती है। फर्स्ट 15 मिनट या थर्टीन, थर्टी मिनट में आपको ये कंफर्म हो जाएगा। तो अगर ऐसा कुछ गैप अप के बाद कैंडल बनता है और ये आज की कैंडल को ब्रेक करके चलता है तो इसमें फिर ट्रेंड रिवर्सल फिर से आ सकता है। तो इसमें भी आपको दोनों तरह से ट्रेड मिल सकता है। और ये देखिए जो अगर बाकी मुझे जो कुछ लगेगा ये एस्ट्रल में और जो भी मैंने आपके साथ स्टॉक आज डिस्कस किए हैं, तो मैं आपके साथ चार्ट भी शेयर करूँगा कि किसमें अगर बाइंग का लग रहा है या सेल साइड लग रहा है, तो मैं ट्राई करूँगा आपके साथ ये जो हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर लाइव मार्केट में चार्ट शेयर करने की। तो ये अगर आप, आप हमारा ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कीजिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।